दोस्तो आज का वीडियो दोस्तो मोटीपेसनल होने वाला दोस्तो इस वीडियो का अंतक देखे दोस्तो अगर आप NTPC का जॉब करना चाहते हैं और आप सीरियस से दोस्तो तभी इस वीडियो को देखे दोस्तो वरना इस वीडियो को लीप कर सकते हैं दोस्तो तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों कि NTPC का वेकेंसी पिछली बार कब आया था 2015 माया था और अभी कब आया है 2019 में लगग चार सालों के बाद आया है दोस्तों ये opportunity बार बार नहीं मिलेगा दोस्तों ये सरकारी नोकरी पाना बहुत बड़ा होता है दोस्तों बहुत बड़ा जज़्बे वाली बात होता है यहां पे आप सरकारी नोकरी और रेलवे के नोकरी एक बहुत important factor रॉल अदा करता है दोस्तों यहां पर आप देख सकते हैं 12 लेबल पर और गरिशन लेबल पर बहुत अच्छी बेकेंसी निकली हुई दोस्तों पिछले बार तो कामी बेकेंसी थी लेकिन इस बार 34,000 बेकेंसी है दोस्तों लगबग यहां पर आप देख सकते हैं 12 लेबल पर 10,628 बेकेंसी है औ और यहां पर ग्रेशन लेबल पर 24,649 है दोस्तों तो इसको मिस बिल्कुल भी नहीं किजिएगा दोस्तों अगर आप सीरियस है तो इस वीडियो को अच्छे से देखिए दोस्तों यहां पर आप देख सकते हैं आप एक बार इस वेकेंसी को एचिप कर लेते हैं दोस्तों तो इस ग्रेशन लेबल का उसमें लगभग आपको हैंड से ली 50,000 तक मिली जाएगा दोस्तों अगर आप इतनी अच्छी वेकेंसी आया और पेशाई आर्प कॉंस्टेबल रेलवे ग्रूब डी एलेपी टेकनिसियन वगेरा का वेकेंसी आया सब मिस हो गया दोस्तों अगर आ अच्छा मौका है दोस्तों और यहां पर ससी वेकेंसी जल्दी निकलता नहीं है दोस्तों हर एक साल कंड़क्ट होता है लेकिन इतने ज्यादा वेकेंसी नहीं निकलता दोस्तों तो इसको एचिव करने के लिए जिजान से महनत किजिए दोस्तों पूरा दिन रात एक कर दि तो ज्यादा समय वेश्ट ना किजिए दोस्तों क्या पता अगली बेकेंसी कब मिले आपको 2019-2023-24 में मिलेगा अगला सरकार आएगा तो लास्ट में बेकेंसी निकालता है शुरू में बेकेंसी नहीं निकालता है दोस्तों अपना बोट लेने के लिए इस तरह से करता है तो यहाँ पर आप किसी भी हालत में इसको मिस ना होने दिजिए दोस्तों आप अपनी माबाप की उम्मीद को क्यूं नहीं खरे उतर रहे हैं अपनी माबाप को उम्मीद को पूरा किजिए अगर आप सोच लिजिए इस जौब को एचिप कर लेते हैं तो आपकी माबाप की उम के में तो आपको कम से कम सतर से उपर राव मार्स लाना हो दोस्तों तब जाएके नॉर्मलाइज करके असी नब्य तक जाएगा अगर आपका इजी सिफ्ट पढ़ता है तो समझ लिजिए कि अगर 75 असी लाएंगे तब ही जाएके कुछ हो पाएगा क्योंकि नॉर्मलाइज में आपका इजी सिफ्ट रहेगा तो कम ही बढ़ेगा और यहां पर आप देख सकते हैं दोस्तों और यहां पर मैडिकल अस्टेंडर भी आप देख सकते हैं दोस्तों यहां पर किसके लिए यह है कि अगर प्रीफेंट जी साफ से दिते हैं तो उसमें अगर फैल हो जाते हैं और दूसरे में मतलब गूट गार्ट में भी आप मतलब सीबिटी टू में क्वालिफाय कर गये हैं तो आपको जॉब मिल जाएगा दोस्तों कि उसके लिए आपको साइको टेश्ट नहीं दोस्तों फि द साथ में दोस्तों ह frase किसी में प्राफ्विजा का करें अगर तो चोहता मेंको अगर आप सिभर टू में अच्छ से किसी में फैल हो जाते हैं चारиком फोर्ष भीवी बच्छा हुआ तो सी भी टी वन ही आपको मैंन रहे दोस्तों सी वीटी न्हों को एलिफाक कीजिए उसके पास अब 10 12 पोस्ट जितने भी yönस सब के लिए आप इलिजीबल हो ज साल आज कि वीडियों में दोस्तो तो फिर मिलते हैं अगले विडियो में तब तक के लिए धैनिवाद जई